हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो बेटा सब लोग? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। बीच में हमारा दो दिन का लॉस हो गया बेटा, because I was very unwell and I shifted my home also. लेकिन अभी जो हमारे पास दो दिन बचे हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी मैक्सिमम वीडियोस अपलोड कर सकूं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। तो आज हम डिस्कस करेंगे respiration in plant. So without delaying let's start. Respiration ऐसा प्रोसेस है जिसमें carbon to carbon bond break होते हैं और एनर्जी स्टोर होती है in the form of ATP, जिसमें रेस्पिरेशन की एफिशिएंसी मात्र 45% होती है एफिशिएंसी, और बाकी की जो एनर्जी है वो हीट एनर्जी में बेटा वेस्ट हो जाती है। अब रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट में सबसे ज़्यादा एनर्जी देने वाला फैट होता है, सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज होने वाला कार्बोहाइड्रेट होता है। बाकी प्रोटीन और ऑर्गेनिक एसिड भी रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट हो सकते हैं। प्लांट्स को एनिमल की तरह कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि प्लांट्स का हर एक हिस्सा वेल एक्सपोज्ड होता है और अपनी ज़रूरत का ध्यान खुद रख सकता है। अब रेस्पिरेशन मोटे तौर पर दो तरह का होता है, एरोबिक और एनारोबिक। पहले उठाते हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन, जिसको हम दूसरे शब्दों में फर्मेंटेशन भी कह देते हैं। अब ध्यान रखना है बेटा कि फर्मेंटेशन का जो प्रोसेस है, एनसीईआरटी की लाइन है very important, less than 7% of energy is released from glucose during anaerobic respiration. 7% से भी कम एनर्जी रिलीज होती है एनारोबिक रेस्पिरेशन में। और फर्मेंटेशन में, एनारोबिक रेस्पिरेशन में बेटा हमेशा नेट गेन ऑफ एटीपी 2 ही रहेगा। और पूरा का पूरा जो अल्कोहल, ये फर्मेंटेशन का प्रोसेस है, पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म में ही होता है। एनारोबिक रेस्पिरेशन में आपको माइटोकॉन्ड्रिया की जरूरत नहीं होती। अब ये फर्दर दो तरह का है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। सबसे पहले आता है हमारा अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, जो देखने को मिलता है ईस्ट में या फिर प्लांट्स में जब उनको जरूरत से ज्यादा पानी दे दिया गया है। ओके, होता क्या है बेटा, ये तीन स्टेप में होता है। पहला है ग्लाइकोलिसिस जो कि यूनिवर्सल स्टेप है, दूसरा है डीकार्बोक्सिलेशन और तीसरा है रिडक्शन। आपको पता है ग्लाइकोलिसिस पे जब एक मॉलिक्यूल ग्लाइकोलिसिस, एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज पर ग्लाइकोलिसिस होता है तो हमें मिलते हैं two molecules of pyruvic acid, जो कहाँ पड़े हुए हैं, साइटोप्लाज्म में। अब ये दो मॉलिक्यूल जो पायरुविक एसिड के पड़े हुए हैं, आपको पता है pyruvic acid is a 3 carbon compound, right. चलिए, तो ये पायरुविक एसिड के जो दो मॉलिक्यूल साइटोप्लाज्म में पड़े हुए हैं, इन पर होता है डीकार्बोक्सिलेशन, जो कराता है पायरुवेट डीकार्बोक्सिलेज। तो बन जाते हैं दो मॉलिक्यूल एसिटल्डिहाइड के C H three C H O और साथ में निकल जाते हैं टू मॉलिक्यूल्स सी ओ टू के। फिर एसिटल्डिहाइड पर होता है reduction, that is with the help of N A D H, और ये कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में होता है, पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज। तो हमें मिलते हैं two molecules of ethyl alcohol. तो अल्टीमेटली आपको ध्यान रखना है बेटा, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में नेट गेन ऑफ एटीपी 2 रहता है और आपसे पूछेगा प्रोडक्ट क्या है, तो आप बोलोगे एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से हमें दो सी ओ टू मिलते हैं और दो मिलते हैं इथाइल अल्कोहल।
फिर चलते हैं लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन पे, जो या तो मसल सेल्स में देखने को मिलता है रिगरस एक्सरसाइज के दौरान, या फिर आपका देखने को मिलता है लैक्टोबैसिलस में। वहां पर भी पहला स्टेप ग्लाइकोलिसिस होता है, जिससे हमें मिले two molecules of pyruvic acid. उन पर बेटा सीधा रिडक्शन होता है, यहाँ पे डीकार्बोक्सिलेशन नहीं होता। Two molecules of pyruvic acid पे सीधा रिडक्शन होता है with the consumption of two molecules of NADH, और बेटा हमें मिल जाते हैं two molecules of lactic acid. तो इसमें मिस्टेक नहीं करनी, लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट है, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से आपको अल्टीमेटली टू मॉलिक्यूल्स मिलेंगे लैक्टिक एसिड के। लेकिन अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से आपको दो इथाइल अल्कोहल और दो CO2, दोनों में नेट गेन ऑफ एटीपी दो है और दोनों में less than seven percent of energy release. अब एनसीईआरटी में एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है कि जो नॉन डिस्टिल्ड अल्कोहल होती है उनमें मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन अल्कोहल की थर्टीन परसेंट हो सकती है, वन थ्री थर्टीन परसेंट। क्यों? क्योंकि फिर मीडियम में इसके बाद ईस्ट की डेथ हो जाती है। अब चलते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन पर। एरोबिक रेस्पिरेशन टोटल चार स्टेप में होता है बेटा, glycolysis, link reaction, Krebs cycle और फिर उसके बाद हमारा आ जाता है बेटा ईटीएस। सबसे पहले बात करते हैं ग्लाइकोलिसिस की। ग्लाइकोलिसिस ग्लाइकोलिसिस एक यूनिवर्सल प्रोसेस है जो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है। और ग्लाइकोलिसिस किसके ऊपर होता है बेटा? ग्लाइकोलिसिस कभी भी कॉम्प्लेक्स शुगर जैसे सुक्रोज के ऊपर नहीं होता। पहले सुक्रोज जैसी कॉम्प्लेक्स शुगर सिंपल शुगर में टूटती है with the help of enzyme invertase, जैसे ग्लूकोज और फ्रक्टोज। फिर ग्लूकोज पर भी हो सकता है ग्लाइकोलिसिस और फ्रक्टोज पर भी हो सकता है, दोनों सिक्स कार्बन शुगर है, सिंपल शुगर है। वही सुक्रोज आपकी ट्वेल्व कार्बन शुगर है। अब जो हमारा ग्लाइकोलिसिस है उसको हम एम्बडॉन मेयरहॉफ परनास पाथवे कहते हैं, ईएमपी पाथवे कहते हैं, जो साइटोप्लाज्म में होता है। अब इसके दौरान क्या क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं बेटा, ध्यान से सुनते जाना। अगर हम एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहले एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के छठे कार्बन पर हम फॉस्फेट लगा देते हैं, तो वो बन जाता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, जिसमें हमें एक एटीपी देना पड़ता है और यहाँ पे एंजाइम लगता है हेक्सोकाइनेज। फिर ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, आइसोमराइजेशन ही हो रहा है। फिर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाता है into fructose one six bis phosphate, यानी कि यहाँ पे हमें पहले कार्बन पर भी फॉस्फेट लगाना है तो हमें एक एटीपी और देना पड़ता है। तो अभी तक हमने दो एटीपी का खर्चा किया है, इसको हम बोलते हैं एक्टिवेशन फेज, जहां पे हमें एनर्जी देनी पड़ती है। अब ये जो हमारा फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट है, इसके हमारे पास एक मॉलिक्यूल है, राइट। अब ये टूट जाएगा, एक मॉलिक्यूल ऑफ पीजीएल, फॉस्फोग्लिसरएल्डिहाइड, जिसको हम थ्री पीजीएल भी बोलते हैं, क्योंकि वो एक थ्री कार्बन कंपाउंड है और उसके तीसरे कार्बन पर फॉस्फेट है। और दूसरा मॉलिक्यूल बनता है डाईहैप का, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, वो भी एक थ्री कार्बन कंपाउंड है। लेकिन बेटा डाईहैप के ऊपर फर्दर ग्लाइकोलिसिस कंटिन्यू नहीं कर सकता, तो डाईहैप कन्वर्ट हो जाता है पीजीएल में, क्योंकि डाईहैप और पीजीएल इंटर कन्वर्टेबल फॉर्म्स हैं।
ओके, अब ये जो हमारा PGAL है इसके दो दो मॉलिक्यूल्स हमारे पास हैं, two molecules of three carbon compound. अब ये जो PGAL है ये बदल जाता है बेटा into two molecules of one three di PGA. अब इसका फंडा है याद करने का, जब कोई मेहमान आपके घर आता है, जब कोई मेहमान गांव खेड़े में जाता है, गांव में जाता है, तो वहाँ कोल्ड ड्रिंक या फिर जूस ऑफर नहीं करते, वहाँ तो कहते हैं भाई मट्ठा लोगे, दही पियोगे, पहले तो जो है जल पिलाते हैं। तो पी जल, सबसे पहले वो क्या कहेंगे, पी जल, दैट इज PGAL। फिर क्या कहेंगे, दही पीजिए, डाई पीजिए। फिर हमारे पास कोई कमी नहीं है, तीन कटोरी, दो कटोरी, जितनी पीना है पियो। तो फंडा है पी जल, दही पीजिए, तीन पीजिए, दो पीजिए, जितनी मर्जी पीजिए। तो पी जल इज फॉस्फोग्लिसर एल्डिहाइड, दही पीजिए इज डाई पीजिए, तीन पीजिए थ्री पीजिए, दो पीजिए टू पीजिए। तो अभी हमारे पास टू मॉलिक्यूल्स हैं PGAL के, जो कि थ्री कार्बन कंपाउंड है। अब इस पे क्या होगा बेटा, अब यहाँ इसको हमें ऑक्सीडाइज करना है, हमें PGAL को, फॉस्फोग्लिसर एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करना है। इसके लिए हमें चाहिए होगा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है NAD पॉजिटिव. ये NAD पॉजिटिव क्या करता है बेटा, PGAL में से हाइड्रोजन एटम्स को निकाल लेता है और उसी को हम रिडक्शन कहते हैं। ठीक है, एक मॉलिक्यूल ऑफ PGAL से दो हाइड्रोजन एटम निकलते हैं। एनसीईआरटी की लाइन है, इंपॉर्टेंट है। एक PGAL के मॉलिक्यूल से दो हाइड्रोजन एटम निकलते हैं, जिनको हम दूसरे शब्दों में रिडॉक्स इक्विवेलेंट भी कह देते हैं। और अगर हम दो की बात करेंगे तो टोटल कितने निकलेंगे, चार हाइड्रोजन एटम। तो ये एनसीईआरटी की लाइन है बेटा। In glycolysis from one molecule of three PGAL two hydrogen atoms और two redox equivalents are removed by one molecule of NAD positive. और अगर हम दो की बात कर रहे हैं तो टोटल चार हाइड्रोजन एटम निकल निकाले जाएंगे by two molecules of NAD positive. तो यहां पर हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं two molecules of NADH। Okay, चलिए, और यहां पे फॉस्फोरिक एसिड भी इस्तेमाल होता है H3PO4, जो कि अपने दो फॉस्फेट देता है, क्योंकि हमें 3PGL को बदलना है 1,3 डाई PGA में, राइट। फिर 1,3 डाई PGA कन्वर्ट होता है इनटू 3 PGA। अब सोचो 1,3 डाई PGA के पास पहली कार्बन पे भी फॉस्फेट था, तीसरे पे भी फॉस्फेट था, लेकिन 3 PGA के पास सिर्फ तीसरे कार्बन पर फॉस्फेट है। यानी कि जब 1,3 डाई PGA 3 PGA में बदलेगा तो उसका एक फॉस्फेट निकल जाएगा, और जब दो मॉलिक्यूल 1,3 डाई PGA के दो मॉलिक्यूल 3 PGA में बदलेंगे तो दो फॉस्फेट निकलेंगे। ये दो फॉस्फेट को कौन पकड़ लेते हैं, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ ADP, और किसमें चेंज हो जाते हैं, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ ATP। तो यहां पर पहली बार हमें ATP मिले हैं और ये ATP डायरेक्ट ATP होते हैं, जिसको हम कहते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन SLP।
फिर थ्री पीजीए कन्वर्ट होता है टू पीजीए में, यहाँ पे कोई खास चीज नहीं हो रही है। फिर टू पीजीए बदलता है टू मॉलिक्यूल्स ऑफ पेप में, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। यहाँ पे इनोलेस एंजाइम लगता है और एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल, दो एच टू ओ के मॉलिक्यूल निकल जाते हैं। और फिर finally two molecules of PEP converts into two molecules of pyruvic acid, right, ultimately. और जब two molecules of PEP two molecules of pyruvic acid में बदल रहे होते हैं तो हमें फिर से बेटा दो डायरेक्ट एटीपी मिलते हैं जिनको हम कहते हैं एसएलपी। क्लियर है? तो अब यहाँ पे क्या-क्या हमें ध्यान रखना है फिर से बता देती हूँ। ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, मैग्नीशियम आयन की प्रेजेंस में हेक्सोकाइनेस यहाँ पे काम करता है, हेक्सोकाइनेस एंजाइम, और एक एटीपी का खर्चा होता है। Glucose six phosphate fructose six phosphate में बदला, कोई खास इंपॉर्टेंट स्टेप नहीं है। फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, यहाँ पर भी एक एंजाइम लगता है, दैट इज फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेस, जिसको हम पेसमेकर एंजाइम या पीएफके भी कह देते हैं, इसको भी मैग्नीशियम एक्टिवेट करता है, राइट। ठीक, अब यहाँ पर ध्यान रखना एक एटीपी और खर्च होगा। फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट चेंज होता है इनटू पीजीएल, फिर यहाँ पे दो मॉलिक्यूल पीजीएल के बन जाते हैं। ये काम कौन करवाता है? एल्डोलेस एंजाइम। अब ये दो मॉलिक्यूल पीजीएल के ऑक्सीडाइज होते हैं और किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? Into two molecules of one three di PGA, और साथ में यहाँ पे बनते हैं टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीएच। अब ये two molecules of one three di PGA convert होते हैं इनटू थ्री पीजीए, तो यहाँ पर हमें दो डायरेक्ट एटीपी मिलते हैं जिसको हम एसएलपी कहते हैं। फिर थ्री पीजीए से टू पीजीए, टू पीजीए से फिर बनता है पेप, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, फिर फॉस्फोइनॉल पायरुवेट से अल्टीमेटली बनता है pyruvic acid, two molecules of pyruvic acid. यहाँ पर भी दो हमें डायरेक्ट एटीपी मिलते हैं जिसको हम एसएलपी कहते हैं, और यहाँ पे जो एंजाइम इस्तेमाल होता है हम उसको कहते हैं पायरुवेट काइनेस। ओके, तो अल्टीमेटली ग्लाइकोलिसिस से हमें चार डायरेक्ट एटीपी मिलते हैं। आपसे वो पूछेगा आपको कितने डायरेक्ट एटीपी मिलते हैं डायरेक्ट, तो आपका जवाब होगा चार, जो हमें एसएलपी से मिलते हैं। लेकिन दो ऊपर खर्च भी तो हो जाते हैं, तो फिर वो आपसे पूछेगा नेट गेन ऑफ ग्लाइकोलिसिस कितना होता है एटीपी का, तो आप बोलोगे दो, टू एटीपी। अब ग्लाइकोलिसिस जैसे ही खत्म हुआ, साइटोप्लाज्म में दो मॉलिक्यूल पड़े हुए हैं पायरुविक एसिड के। अब ये पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स को उठाकर ले जाया जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। वहां पर उसके पास होगी, उसके साथ होगी लिंक रिएक्शन। लिंक रिएक्शन में हम क्या करते हैं बेटा, two molecules of pyruvic acid के साथ हम क्या करते हैं, हम उसका करते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो आपसे पूछेगा लिंक रिएक्शन को दूसरे शब्दों में क्या कहते हैं, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, क्योंकि इस दौरान हम पायरुविक एसिड का ऑक्सीडेशन भी करेंगे और इसमें से हम CO2 भी निकालेंगे, तो इसका डीकार्बोक्सिलेशन भी करेंगे। तो ऑक्सीडेशन करने के लिए कौन आएगा पिक्चर में, two molecules of NAD positive and plus two molecules of coenzyme. तो यहां पे क्या होगा, in the presence of pyruvate dehydrogenase and pyruvate decarboxylase enzyme की प्रेजेंस में आपको मिल जाएंगे two molecules of acetyl coenzyme A, जो कि टू कार्बन कंपाउंड होते हैं, साथ में दो CO2 निकल जाएगी और साथ में मिलेंगे हमें two molecules of NADH।
राइट। अब क्या होगा बेटा, ये जो दो मॉलिक्यूल हैं एसिटाइल कोएंजाइम ए के, इनको एंटर करना है क्रेब्स साइकिल में, लेकिन एक बार में एसिटाइल कोएंजाइम एक मॉलिक्यूल ही क्रेब्स साइकिल में जा सकता है, यानी कि एक ग्लूकोज के लिए क्रेब्स साइकिल को दो बार घूमना पड़ेगा। तो पहले हम एक बार घुमाते हैं क्रेब्स साइकिल को, ओके। ये एक मॉलिक्यूल एसिटाइल कोएंजाइम ए का एंटर कर गया किसमें, क्रेब्स साइकिल में। आपको ध्यान रखना है क्रेब्स साइकिल में सिर्फ एक ही चीज एंटर कर सकती है और वो है एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब क्रेब्स साइकिल के बहुत सारे इंटरमीडिएट्स बनते हैं बेटा, लेकिन नीट पॉइंट ऑफ व्यू से हमें इतने सारे इंटरमीडिएट्स याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो मैं तुम्हें अभी बताऊंगी सिर्फ वो इंपॉर्टेंट है। एसिटाइल कोएंजाइम ए सबसे पहले कंबाइन करता है 4 कार्बन कंपाउंड ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ in the presence of enzyme citrate synthase. और एनसीईआरटी कहती है कि एक कंडेंसेशन रिएक्शन है जहां पर पानी का मॉलिक्यूल निकल जाता है और साथ में बनता है सिट्रिक एसिड जो कि एक 6 कार्बन कंपाउंड है। इसीलिए हम क्रेब्स साइकिल को, अ, सिट्रिक एसिड साइकिल भी कहते हैं या फिर हम इसको टीसीए यानी कि ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल भी कहते हैं। अब सिट्रिक एसिड कन्वर्ट होता है आइसोसिट्रिक एसिड में और फिर आइसोसिट्रिक एसिड कन्वर्ट होता है ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड में। ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड से अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड, अल्फा से सक्सिनाइल कोएंजाइम ए, फिर सक्सिनिक एसिड, फिर फ्यूमरिक एसिड, फिर मैलिक एसिड और फिर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, राइट। बाकी जितने भी फालतू के बीच में है वो सब भूल जाओ। अब ध्यान रखना बेटा इस साइकिल में क्या क्या बोला मैंने, सिट्रिक एसिड, आइसोसिट्रिक एसिड, फिर उसके बाद आपका oxalosuccinic acid, alpha ketoglutaric acid, succinyl coenzyme A, succinic acid, fumaric acid, malic acid, oxaloacetic acid. अब यहां पे बस एक चीज ध्यान रखनी है बेटा, जहां जहां तुम्हें ऑक्सैलो की या को की आवाज आ रही है उससे पहले बेटा एनएडीएच बना देना। जहां भी ऑक्सैलो या को की आवाज आ रही है उससे पहले एनएडीएच बना देना, की से पहले और की के बाद CO2 निकाल देना। अब देखो कहां आवाज आ रही थी, मुझे आवाज आ रही है ऑक्सैलो, ऑक्सैलो सक्सिनिक एसिड, उससे जस्ट पहले मुझे एनएडीएच बनाना है, जस्ट पहले, यानी कि जब आइसोसिट्रिक एसिड ऑक्सैलो में चेंज हो रहा है तो यहाँ पे टू मॉलि-, सॉरी, वन मॉलिक्यूल बनेगा एनएडीएच का। फिर मुझे को, को की आवाज आ रही है सक्सिनाइल कोएंजाइम ए में, तो जब alpha ketoglutaric acid succinyl coenzyme A में बदलेगा, को की आवाज आ रही है, उससे जस्ट पहले मुझे क्या करना है, एनएडीएच बनाना है। फिर मैं फिर घूम रही हूँ, फिर घूम रही हूँ, तो मुझे आवाज आ रही है ऑक्सैलो, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड की, उससे जस्ट पहले मुझे एनएडीएच बनाना है। तो तीन स्टेप याद कर लो, जब आइसोसिट्रिक एसिड ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड में बदल रहा है तो मुझे उसके पहले एनएडीएच बना रही हूँ, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए के पहले एनएडीएच बना रही हूँ और ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के पहले एनएडीएच बना रही हूँ। तो एक क्रेब्स साइकिल में मैंने टोटल तीन एनएडीएच बनाए। फिर एफ फॉर फ्यूमेरिक एसिड और F for FADH2, fumaric acid से जस्ट पहले मैं बनाऊंगी FADH2, यानी कि जब सक्सिनिक एसिड फ्यूमरिक एसिड में चेंज हो रहा होगा तो हमें मिलेगा FADH2।
यानी कि क्रेब्स साइकिल में दो तरह के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इस्तेमाल होते हैं, एनएडी पॉजिटिव और एफएडी पॉजिटिव। फिर यहाँ पर भी एक एसएलपी होती है, डायरेक्ट एटीपी मिलता है। वो कब मिलता है? जब सक्सिनाइल कोएंजाइम में सक्सिनिक एसिड में चेंज हो जाता होता है तो हमें एक डायरेक्ट एटीपी या जीटीपी कह देते हैं, कई बार मिलता है। ध्यान रखना बेटा, ओके। फिर जहां कीटोग्लूटारिक एसिड है, कीटोग्लूटारिक एसिड से पहले और कीटोग्लूटारिक एसिड के बाद हमें क्या करना है? CO2 निकालनी है, हमें CO2 निकालनी है, राइट। बात समझ में आ गई? तो दो CO2। तो अगर मैं पूरी एक क्रेब्स साइकिल को देखूं बेटा, तो पूरी एक क्रेब्स साइकिल में मैंने बनाए तीन NADH, three NADH, one FADH2, दो CO2 के मॉलिक्यूल निकाले और एक मैंने डायरेक्ट एटीपी बनाया एसएलपी से। लेकिन मैंने अभी आपको बताया एक ग्लूकोज से क्रेब्स साइकिल दो बार घूमेगी, यानी कि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल पर जब दो बार क्रेब्स साइकिल घूमेगी तो मुझे टोटल NADH मिलेंगे छह, सिक्स, FADH2 मिलेंगे टू, डायरेक्ट एटीपी मिलेंगे टू और CO2 निकलेंगे चार। ठीक, चलो अब क्रेब्स साइकिल होने के बाद अल्टीमेटली हमें करानी है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। तो बेटा हमारे पास कुछ तो एटीपी हमें डायरेक्ट मिले हैं, डायरेक्ट एटीपी हमें कहां कहां से मिले हैं? ग्लाइकोलिसिस से और क्रेब्स साइकिल से। लेकिन अभी भी हमें बहुत सारे एटीपी बनाने हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एनएडीएच और FADH2 को ऑक्सीडाइज करना पड़ेगा। तो जब हम एनएडीएच और FADH2 को ऑक्सीडाइज करते हैं तो उससे जो हमें एटीपी मिलते हैं अल्टीमेटली वो किसकी वजह से मिलते हैं? Electron transport chain. तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होती कहाँ है? On the inner membrane of mitochondria, जिसमें फोल्डिंग्स होती हैं, क्रिस्टे। वहां पर पांच कॉम्प्लेक्सेस प्रेजेंट होते हैं। सबसे पहला होता है कॉम्प्लेक्स वन, जिसको हम एनएडीएच डिहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स कहते हैं। दूसरा होता है कॉम्प्लेक्स टू, जिसको हम सक्सिनेट डिहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तीसरा होता है कॉम्प्लेक्स थ्री, जिसको हम साइटोक्रोम बी सी वन कॉम्प्लेक्स कहते हैं। फिर होता है कॉम्प्लेक्स फोर, जिसको हम साइटोक्रोम ए ए थ्री कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और फिर होता है कॉम्प्लेक्स फाइव, जिसको हम एफ नॉट एफ वन या एटीपी सिंथेज कॉम्प्लेक्स कहते हैं। ये टोटल पांच complexes inner membrane of mitochondria पर प्रेजेंट हैं, लेकिन इनमें से ईटीएस के दौरान सिर्फ चार इस्तेमाल होते हैं, वन टू थ्री फोर। फिफ्थ वाला एटीपी फॉर्मेशन में इस्तेमाल होगा, ईटीएस में इस्तेमाल नहीं होगा। चलिए अब हमें क्या करना है बेटा, ईटीएस के दौरान हमें एनएडीएच और FADH2 को ऑक्सीडाइज करना है। तो पहले हम उठा लेते हैं एनएडीएच को, राइट। पहले हम उठा लेते हैं एनएडीएच को। एनएडीएच हमें कहां कहां मिले थे बेटा? हमें दो एनएडीएच तो ग्लाइकोलिसिस में मिले थे, दो एनएडीएच हमें लिंक रिएक्शन में मिले थे, और टोटल दो बार जब क्रेब्स साइकिल घूमेगी तो हमें टोटल एनएडीएच कितने मिले थे? छह, और FADH2 दो। यानी कि हमें जो टोटल एनएडीएच और FADH2 है हमें क्या करने हैं? ऑक्सीडाइज करने हैं। तो पहले उठा लेते हैं एनएडीएच को। जब हम एनएडीएच का ऑक्सीडेशन करते हैं बेटा तो हम सिर्फ तीन कॉम्प्लेक्स को इस्तेमाल करते हैं, कॉम्प्लेक्स वन, थ्री और फोर। ध्यान रखना है, एनएडीएच के ऑक्सीडेशन के दौरान तीन कॉम्प्लेक्स इस्तेमाल होते हैं, पहला, तीसरा और फोर्थ वन। तो पहला जो कॉम्प्लेक्स होता है उसमें कौन होता है बेटा? उसमें होता है एफएमएन और एफईएस।
तो ये जो कॉम्प्लेक्स वन है ये सबसे पहले एनएडीएच से जो है इलेक्ट्रॉन रिमूव कर लेता है और प्रोटॉन निकल आते हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन है वो कॉम्प्लेक्स वन से घूमकर कौन एक्सेप्ट करता है? यूबीक्यूनॉन। यूबीक्यूनॉन एक मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर है जो कि मेम्ब्रेन में धंसा हुआ नहीं है, राइट। इसका काम होता है कॉम्प्लेक्स वन को कॉम्प्लेक्स थ्री से जोड़ना। तो ये यूबीक्यूनॉन इलेक्ट्रॉन लेकर जाएगा कॉम्प्लेक्स थ्री के पास, जिसमें कौन-कौन बैठा है? साइटोक्रोम बी, एफ ई एस और साइटोक्रोम सी वन। फिर कॉम्प्लेक्स थ्री से ये इलेक्ट्रॉन जाएंगे कॉम्प्लेक्स फोर को, लेकिन कॉम्प्लेक्स थ्री और फोर को जोड़ने वाला होता है साइटोक्रोम सी, सी वन नहीं सी। साइटोक्रोम सी भी एक मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर है जो किसी कॉम्प्लेक्स का हिस्सा नहीं होता, जो कि फ्रीली मूव कर सकता है मेम्ब्रेन के ऊपर। तो साइटोक्रोम सी ने electron ultimately cytochrome A A three को दे दिए। साइटोक्रोम ए ए थ्री जितने भी कॉम्प्लेक्सेस प्रेजेंट हैं साइटोक्रोम्स, उनमें आयरन तो होता ही है, लेकिन साइटोक्रोम ए ए थ्री में आयरन के साथ साथ कॉपर भी होता है। एनसीईआरटी कहती है they have two copper centre, copper centre A and copper centre B. और अल्टीमेटली ये इलेक्ट्रॉन्स को कौन एक्सेप्ट करता है? ऑक्सीजन। पूरे एरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन का इस्तेमाल सिर्फ यही होता है ईटीएस के दौरान as a electron acceptor, terminal electron acceptor. Ultimately electron किसके पास पहुंचते हैं? ऑक्सीजन के पास। अब ध्यान देने वाली बात यह है बेटा कि कॉम्प्लेक्स वन में, कॉम्प्लेक्स थ्री में और कॉम्प्लेक्स फोर, इन चार, इन तीनों के पास प्रोटॉन को पंप करने की पावर होती है। और ईटीएस के दौरान ये भी बहुत ध्यान से तुम्हें याद रखना है, ईटीएस के दौरान बेटा प्रोटॉन कहां से कहां पंप होते हैं? प्रोटॉन पंप होते हैं from matrix to intermembrane space, यानी कि प्रोटॉन्स को धक्का दे दिया जाता है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। Complex one according to new NCERT, पुरानी छोड़ दो, न्यू वाली जो आई है, according to new NCERT complex number one चार प्रोटॉन पंप करता है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में, कॉम्प्लेक्स थ्री चार प्रोटॉन पंप करता है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में, और कॉम्प्लेक्स फोर दो प्रोटॉन पंप करता है। यानी कि जब आप एक एनएडीएच के मॉलिक्यूल को ऑक्सीडाइज करोगे तो अल्टीमेटली आप दस प्रोटॉन डाल दोगे इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में, राइट। अब जो हमने वहां पे ऑक्सीजन लिया था, जब हम एक एनएडीएच को ऑक्सीडाइज करते हैं तो half molecule of oxygen is consumed. एक एनएडीएच के ऑक्सीडेशन पे आधा मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का खर्च होता है, जो कि दो इलेक्ट्रॉन पकड़ता है कहां से? कॉम्प्लेक्स फोर से, और दो प्रोटॉन उठाता है मैट्रिक्स से और बदल जाता है into one molecule of water, into one molecule of water. ठीक है, तो एक एनएडीएच पर आधा मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का खर्च होता है। बात समझ में आ गई? चलिए अब बेटा जब हम अल्टीमेटली, चलो इसको मैं कीमोसिंथेसिस में बताऊंगी। अब चलते हैं एफ ए डी एच टू के ऑक्सीडेशन पे। एफ ए डी एच टू के ऑक्सीडेशन में कॉम्प्लेक्स वन इस्तेमाल नहीं होता, कॉम्प्लेक्स टू, थ्री और फोर होते हैं। एनएडीएच के ऑक्सीडेशन में वन, थ्री, फोर, FADH2 के ऑक्सीडेशन में टू, थ्री, फोर।
ओके, तो सबसे पहले FADH2 का जब ऑक्सीडेशन हुआ तो कॉम्प्लेक्स टू ने उससे इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए। कॉम्प्लेक्स टू में कौन होता है? FAD and FES। ये electrons with the help of ubiquinone. Ubiquinone का काम कॉम्प्लेक्स थ्री को कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स टू को कॉम्प्लेक्स थ्री के साथ जोड़ने का भी होता है। तो यूबीक्यूनॉन ने कॉम्प्लेक्स टू से कॉम्प्लेक्स थ्री को इलेक्ट्रॉन भेज दिए। फिर कॉम्प्लेक्स थ्री जो आपकी आपको पता है बी सी वन होता है, कॉम्प्लेक्स थ्री से इलेक्ट्रॉन किसने लिए? साइटोक्रोम सी ने, जो फिर उसने उसको किसके किसको दे दिया? कॉम्प्लेक्स फोर को। फिर उसके बाद अल्टीमेटली ऑक्सीजन ने ले लिए। यानी कि एक FADH2 को ऑक्सीडाइज करने पर भी आधा मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का खर्च होता है, राइट right? लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है कि कॉम्प्लेक्स नंबर टू के पास पंपिंग पावर नहीं होती, यानी कि जब FADH ऑक्सीडाइज होगा तो सिर्फ थ्री और फोर प्रोटॉन्स को पंप करेंगे। तो थ्री ने कितने किए थे? चार, और फोर ने दो, यानी कि जब एक FADH2 ऑक्सीडाइज हो रहा है तो टोटल छह प्रोटॉन्स को पंप कर दिया जा रहा है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। बात समझ में आ गई? चलो, चाहे NADH का ऑक्सीडेशन हो रहा हो चाहे FADH2 का हो रहा हो, एक मॉलिक्यूल के लिए आधा ऑक्सीजन खर्च होता है। तभी तो हम कहते हैं टोटल छह मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के खर्च होते हैं। ओके, क्योंकि टोटल NADH कितने बने हमारे पास? दो ग्लाइकोलिसिस से, दो लिंक रिएक्शन से, तो कितने हो गए? चार, और छह बने इससे, तो दस NADH हो गए। दस NADH कितने ऑक्सीजन खर्चा करेंगे? पांच, और दो FADH2 एक, तो टोटल छह ऑक्सीजन खर्च हो गई हमारे ETS के दौरान। ETS का पर्पस क्या होता है बेटा? ETS का पर्पस होता है इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में प्रोटॉन आयन कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा देना और मैट्रिक्स में घटा देना। वो हो गया, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में प्रोटॉन आयन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गई, मैट्रिक्स में घट गई। अब हमें इसका फायदा उठाना है और उस फायदे का नाम है केमी ऑस्मोसिस हाइपोथेसिस, जो कि पीटर मिशेल ने दी। इस हाइपोथेसिस में एक्सप्लेन किया जाता है कैसे एटीपी बनता है। एटीपी बनता है with the help of F naught F one complex, जिसको हम एटीपी सिंथेस कॉम्प्लेक्स भी कह देते हैं। कहाँ प्रेजेंट है? इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में, जिसमें से जो एफ नॉट वाला हिस्सा होता है वो मेम्ब्रेन के अंदर धसा रहता है, इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर धसे रहता है, और वो इंटीग्रल प्रोटीन होता है। और उसका काम होता है सिर्फ एक सुरंग की तरह, एक चैनल की तरह एक्ट करना, जिससे प्रोटॉन भाग सके। फिर जो F1 वाला हिस्सा होता है वो मैट्रिक्स में धसा रहता है, और एक्चुअल में F1 वाला जो हिस्सा है उसी के पास एटीपी सिंथेस एक्टिविटी है, और F1 वाले हिस्से को एनसीईआरटी पेरिफेरल या एक्सट्रिंसिक प्रोटीन कह रही है। अब होता क्या बेटा, जो प्रोटॉन हमने इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में बढ़ाए थे अब वो खुद ब खुद भागते हैं, क्योंकि आपको पता है चीज जहां पर ज्यादा होती है कम की तरफ वो खुद ब खुद भागती है। तो इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में प्रोटॉन आयन बहुत ज्यादा कर दिए हैं हमने ईटीएस के बाद, मैट्रिक्स में कम है, तो प्रोटॉन खुद ब खुद जो है इस F naught F one complex से भागते हैं। किधर की तरफ? मैट्रिक्स की तरफ। उल्टा हो रहा है देखो, ईटीएस में हमने प्रोटॉन्स को मैट्रिक्स से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में धक्का दिया, लेकिन वहीं यहाँ पर इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स में वो खुद ब खुद भाग रहे हैं। तो जब प्रोटॉन खुद ब खुद भागते हैं मैट्रिक्स इंटरमेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स में via F naught F one complex, इस प्रोसेस को हम फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कहते हैं, राइट। और यहाँ पे जब वो खुद ब खुद भागते हैं तो प्रोटॉन मोटिव फोर्स पीएमएफ की फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है, जिसको एटीपी बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, राइट। चलिए अब दो प्रोटॉन पर बेटा एक जो है एटीपी बनता है। अब यहाँ पे हिसाब मत लगाना, कैलकुलेशंस मत लगाना। एनसीईआरटी में अभी चार प्रोटॉन पे एक लिखा है, अब इन करंट एनसीईआरटी में चार प्रोटॉन पे एक एटीपी बनेगा ये लिखा है। अब यहाँ पे हिसाब मत लगाना कि एनएडीएच के ऑक्सीडेशन में कितने प्रोटॉन पंप हुए उसके हिसाब से मैथ मत लगाना, बस जो मैं अभी बता रही हूँ वो याद कर लो कि जब एक मॉलिक्यूल एनएडीएच का ऑक्सीडाइज होता है तो तीन एटीपी बनते हैं, और जब एक मॉलिक्यूल एफएडीएच2 का ऑक्सीडाइज होता है बेटा तो दो एटीपी बनते हैं। ये चीज याद कर लो अच्छे से, ओके। चलो अब बनाते हैं balance sheet of aerobic respiration. पूरी बैलेंस शीट तैयार करते हैं। बैलेंस शीट हम ऐसे तैयार नहीं कर सकते, पहले हमें कुछ चीज़ों को मानना पड़ेगा जो शायद सच भी ना हो पर हमें उन्हें मानना पड़ेगा। पहला हमें ये मान के चलना पड़ेगा कि रेस्पिरेशन सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज पर ही होता है। दूसरा हमें ये मानना पड़ेगा कि जैसा हम सोचते हैं कि सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप हो रही हैं वैसी ही होती होंगी cell के अंदर, पर ऐसा नहीं है। cell के अंदर सब कुछ एक साथ चल रहा होता है, लेकिन हम स्टेप बाय स्टेप मानकर चलेंगे। फिर हम ये मानकर चलेंगे कि जो एनएडीएच ग्लाइकोलिसिस के दौरान साइटोप्लाज्म में बना था उसको सक्सेसफुली मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया तक पहुंचा दिया गया है। जब हम इन सब बातों को मान लेंगे, अज्यूम कर लेंगे, तभी हम बैलेंस शीट बना पाएंगे, वरना नहीं बना पाएंगे। तो चलो बनाते हैं बैलेंस शीट कि एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से हमें कितने एटीपी मिलते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं ग्लाइकोलिसिस पे। ग्लाइकोलिसिस पे बेटा आपको याद होगा दो हमें नेट गेन ऑफ एटीपी हो रहा था और दो मिल रहे थे एनएडीएच। ये दो एनएडीएच जब ईटीएस पे जाएंगे तो हमें टोटल छह एटीपी देंगे, राइट। यानी कि ग्लाइकोलिसिस से अब टोटल एटीपी कितने हो गए, दो तो नेट गेन था एटीपी का और दो हमें ईटीएस के बाद एनए और छह एटीपी हमें दो मॉलिक्यूल एनएडीएच जब ईटीएस में जा चुके हैं उन्होंने दिए हैं, तो टोटल आठ हो गए। लिंक रिएक्शन से हमें दो एनएडीएच मिले थे, माने कि हमें छह एटीपी वहां से मिलेंगे, तो एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन एटीपी हमने अभी बना लिए। एक क्रेब्स साइकिल से बेटा आपको याद होगा कितने एनएडीएच बन रहे थे, तीन एनएडीएच यानी कि थ्री थ्री ज़ा नाइन, एक एफएडीएच टू यानी कि वन टू ज़ा टू और एक डायरेक्ट एटीपी, यानी कि एक क्रेब्स साइकिल से टोटल एटीपी हमें मिलते हैं बारह, तो दो क्रेब्स साइकिल से हो जाएंगे चौबीस। तो अब जोड़ लो चौबीस दो क्रेब्स साइकिल से, छह हमें मिले कहां से, लिंक रिएक्शन से, तो थर्टी, और आठ मिले हमें ग्लाइकोलिसिस से, तो थर्टी एट। यानी कि एरोबिक रेस्पिरेशन से बेटा जो maximum net gain of ATP हो सकता है वो थर्टी एट एटीपी का होता है। लेकिन अब यहां पे दो बातें आ जाती हैं।
जब एरोबिक रेस्पिरेशन यूकैरियोट्स में होता है, यूकैरियोटिक cell में, तो नेट गेन ऑफ एटीपी 36 का होता है बेटा। क्यों? क्योंकि दो एटीपी खर्च हो जाते हैं जो साइटोप्लाज्म में एनएडीएच बने थे ग्लाइकोलिसिस के दौरान, उनको माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ले जाने में। लेकिन अगर एरोबिक रेस्पिरेशन बैक्टीरिया में होगा बेटा तो 38 एटीपी ही रहेगा। तो तीन तरह के सवाल आएंगे। पहला वो आपसे पूछेगा एरोबिक रेस्पिरेशन के दौरान maximum net gain of ATP कितना हो सकता है, what is the maximum net gain of ATP from aerobic respiration, आप बोलोगे 38। फिर वो पूछेगा बैक्टीरिया में कितना होता है, आप बोलोगे 38। फिर वो पूछेगा जनरली यूकैरियोटिक cell में कितना होता है, तो आप बोलोगे 36। ओके, चलिए अब एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन में अगर हम फर्क देखें, एरोबिक रेस्पिरेशन में बेटा नेट गेन ऑफ एटीपी 36 या 38 होता है, वहीं एनारोबिक रेस्पिरेशन में सिर्फ दो एटीपी का होता है, राइट। एरोबिक रेस्पिरेशन में बहुत ज्यादा एनर्जी जो है वो, एनारोबिक रेस्पिरेशन जो है वो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, वहीं एनारोबिक रेस्पिरेशन सिंपल प्रोसेस है। एरोबिक रेस्पिरेशन में एनएडीएच का जो ऑक्सीडेशन होता है ईटीएस के दौरान, वो बहुत ही कैसा प्रोसेस है, रिगरस, बहुत तेजी से होता है। लेकिन एनारोबिक रेस्पिरेशन में जो एनएडीएच का ऑक्सीडेशन है, कहाँ हो रहा था बेटा, एनएडीएच का ऑक्सीडेशन साइटोप्लाज्म में ही हो रहा था। क्या करने में, इसको वो आपके एसिटल्डिहाइड को रिड्यूस कर रहा था और पायरुविक एसिड को रिड्यूस कर रहा था, लेकिन उसका खुद का ऑक्सीडेशन हो रहा था एनएडीएच का, तो वो बहुत स्लो होता है। ये ये लाइन डायरेक्ट आ जाती है। एनारोबिक रेस्पिरेशन में एनएडीएच का जो रिडक्शन होता है, ऑक्सीडेशन होता है, ये स्लो होता है, एरोबिक रेस्पिरेशन में बहुत रिगरस होता है। ओके, चलो अब रेस्पिरेशन ना तो पूरी तरह एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है ना एनाबॉलिक है। रेस्पिरेशन एक एम्फीबॉलिक प्रोसेस है, माने उसमें कैटाबॉलिज्म भी होता है, एनाबॉलिज्म भी होता है। कैटाबॉलिज्म ग्लूकोज टूटता है, एनाबॉलिज्म हमारे क्रेब्स साइकिल के दौरान जो बहुत सारे बीच बीच में इंटरमीडिएट्स बने थे वो कुछ नया मटेरियल बनाने में भी हेल्पफुल होते हैं, जैसे सक्सिनाइल कोएंजाइम में क्लोरोफिल सिंथेसिस में हेल्प करता है, तो ये एनाबॉलिज्म हो गया। फिर चलते हैं रेस्पिरेटरी क्वेश्चन पर। Volume of CO2 evolved upon volume of oxygen taken in, जो कार्बोहाइड्रेट्स के लिए वन होता है हमेशा, प्रोटीन के लिए लेस देन वन होता है और फैट्स के लिए भी लेस देन वन होता है। प्रोटीन के लिए 0.9 है, फैट के लिए 0.7 है, लेकिन जो ऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं जैसे ऑक्सैलिक एसिड और मैलिक एसिड, उनके लिए वन से ज़्यादा होता है। ऑक्सैलिक एसिड के लिए फोर होता है, मैलिक एसिड के लिए 1.33 होता है। अब एनसीईआरटी में एक चार्ट दे रखा है बेटा, जिसमें उन्होंने ये दिखा रखा है कि किस तरह से फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट एंटर करते हैं क्रेब्स साइकिल में। अल्टीमेटली जितने भी रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट होते हैं सबको क्रेब्स साइकिल में एंटर करना होता है, और क्रेब्स साइकिल में सिर्फ एक ही चीज एंटर कर सकती है, आपको पता है, एसिटाइल कोएंजाइम ए।
या और तीनों का फैट, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट, तीनों का एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदलने का तरीका अलग-अलग है, लेकिन तीनों क्रेब्स साइकिल में जाएंगे सिर्फ एक ही चीज के थ्रू, वो है एसिटाइल कोएंजाइम ए। तो कार्बोहाइड्रेट कैसे बनते हैं एसिटाइल कोएंजाइम ए? पहले उस पर ग्लाइकोलिसिस होता है, फिर लिंक रिएक्शन होती है, फिर वो एसिटाइल कोएंजाइम ए बन जाता है, फिर वो क्रेब्स साइकिल में जाता है, जाता है। फैट कैसे बनता है एसिटाइल कोएंजाइम ए? फैट ग्लिसरॉल या फैटी एसिड में टूट जाता है और फिर वो अल्टीमेटली एसिटाइल कोएंजाइम ए में कम, अ, कम, अ, वो है, क्या कहते हैं उसको, बदलता है। चलो, फिर प्रोटीन जो है वो अमीनो एसिड में टूट जाता है और amino acid ultimately pyruvic acid बन के एसिटाइल कोएंजाइम ए बन जाते हैं। यानी कि फैट और प्रोटीन पे ग्लाइकोलिसिस नहीं होता, उनका एसिटाइल कोएंजाइम ए बनने का तरीका अलग है, ग्लाइकोलिसिस सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स पर होता है। ओके, सो आई होप बेटा सारे पॉइंट्स एनसीईआरटी के कवर हो गए हैं। एक बार बस झलक एनसीईआरटी की देख लेना और आपका चैप्टर है तैयार। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। Stay tuned, love you all, bye.